अरी लिस्ट में दस्वे नंबर पर है वो शक्सियत जिसने हमारे बारे में और जिस प्रित्वी पर हम रहते हैं उसके बारे में हमारी सोच को बदल दिया। ये थे इटली के खगोलविद और बहुत एक शास्त्री गैलियो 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 विश्वास से भरे और घुसेल इनसान थे। पर हैरतंगेज चीजों के प्रती उनका जुका भी था और उन्होंने जो कुछ खोजा वो भी हैरतंगेज ही था। समझा जाता था ये एक दैविय चीज थी लेकिन उन्हें इस पर धब्बे नजर आए। ये खोजे इतनी दमदार थी कि शासन को लगा कि गैलियो का टेलिसकोप एक किस्म का जादू है जिसे उन्होंने चर्च की ताकत को कम करने के लिए बनाया है। क्योंकि तब तो हर कोई सोचता था कि पृत्वी इस गैलेक्सी के बीच में है। साथ ही इसे धांत चर्च की शिक्षा का आधार था। अगर ईश्वर ने हमें इतना खास बनाया है तो वो हमें ब्रहमांड के केंदर के बजाय कहीं और क्यों बसाएगा। तो अगर इस मानेता को आप तोड़ते हैं तो आप एक बहुत ही बुनियादी चीज को चुनौती देते हैं। गलिलियो को रोम में धर्म नयायले के सामने लाकर उन पर विधर्मी होने का आरोप लगाया गया। वे बुढ़े और बीमार थे मगर उन्होंने अपनी बात के पक्ष में दंदार बचाव पेश किया। लोगों ने उनसे पूछा आप ब्रहमान के बारे में जो कुछ कह रहे हैं क्या वो बाइबल से अलग मत नहीं है। तो उन्होंने कहा बाइबल आपको बताती है कि स्वर्ग कैसे जाया जाए। ये नहीं कि स्वर्ग कैसे रफतार पाता है। लेकिन चर्च उनकी बात से सहमत नहीं हुआ और गलीलियों को अपने दावों का खंडन करने के लिए मजबूर किया गया उन्होंने अपनी जिंदगी के आखरी नो साल अपने घर में नजर बंदी में काटे ये थी अपने वक्त से आगे चलने की प्यमत आज गलीलियों विचारों की आजादी की प्रतीक हैं साथ ही सत्ता के खिलाफ संघर्ष का स्वर्भी हैं आखिरकार वे इस संघर्ष में जीत ही गए वेटिकन ने ये बात मान ही ली कि उन्होंने इटली के खगोल विदों को घलत साबित किया था लेकिन ऐसा 1992 में ही हो पाया